Hey guys, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Google Study में। मैं हूं शुभम और आप सबों के लिए आज मैं लेके आ गया हूं। आप सबों का बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि सर मैथ का ही बस बनाएं और सारे विषय का बनाइए class 10th का, तो उसका मैं लेके आ गया हूँ पचास जो है sample paper set. यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सैम्पल पेपर जो है सैम्पल सेट लेके आ गया हूँ science का class 10th के लिए। इससे जो है आपके आने वाले सारे एग्जाम में, चाहे वो स्कूल का जो है एनुअल एग्ज़ाम हो या एक स्कूल का प्री एग्ज़ाम हो या फिर 2023 का बोर्ड एग्ज़ाम हो, 2023 में जो बोर्ड में क्वेश्चन आने वाले हैं biharboard के लिए, उस उसके हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप सारे टेंथ क्लास के स्टूडेंट जो हैं इस वीडियो को देखें और अपनी तैयारी को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी करें और जो है अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को पहुंचाएं। और अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें। तो चलिए बनते हैं, करते हैं पचास क्वेश्चन को बिना किसी देरी के। सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारा, सर्च लाइट का परावर्तक सतह कैसा होता है? तो सर्च लाइट का जो है परावर्तक सतह अवतल होता है। आप सब अपने कोशिश करें कि आप जो इस वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो में ही आपको सारा क्वेश्चन का आंसर जो है याद हो जाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है दो नंबर का, जिन वस्तुओं से स्वयं प्रकाश उत्सर्जित होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? आप सभी को पता होगा कि जिस वस्तु से स्वयं अपने आप ही प्रकाश उत्सर्जित होता है उसे हम कहते हैं आत्मदीप्त वस्तु, यानी कि वो अपने आप ही जलकर प्रकाश दे रहा है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं थ्री नंबर में, जब कोई बिंब अनंत पर रहता है तो उत्तल लेंस द्वारा उसका प्रतिबिंब बनता है। तो ये इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि अगर हम किसी बिंब को अनंत पर रखें तो उसका जो उत्तल लेंस द्वारा जो है प्रतिबिंब बनेगा वो कहाँ बनेगा? तो इसका आंसर हो जाएगा फोकस पर बनेगा। अनंत से जो उत्तल लेंस द्वारा बनता है उसमें बनता है फोकस में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपका फोर नंबर में, एक लेंस की क्षमता यानी कि जो है टेन डी दिया हुआ है क्षमता, टेन डी जो है क्षमता दिया गया है। तो आप सभी को पता है कि डी बराबर जो है वन बाय एफ होता है, तो यानी आप वन अपॉन टेन करेंगे तो वो जो आ जाएगा नाम्यांतर आ जाएगा। तो इसका जो आंसर होगा आपका डी नंबर होगा जीरो पॉइंट वन मीटर। आगे आपका वन एंगस्ट्रम बराबर कितना होता है? तो ये बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है, आप सभी को पता होना चाहिए कि टेन पे पावर माइनस टेन जो होता है एक एंगस्ट्रम का बराबर होता है। आगे होता है, आगे है आपका छः नंबर में, अबिंदुकता के उपचार के लिए प्रयुक्त होता है। तो अबिंदुकता, तो इसका प्रचार के लिए, उपचार के लिए जो है सिलेंडरली लेंस इसके इस्तेमाल में आता है, जो सिलेंडर आकार का होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पाँच ओम, दस ओम और तीस ओम के प्रतिरोधों को पार्श्वबद्ध किया गया है तो उनके समतुल्य प्रतिरोध का मान, तो इसका जो आंसर हो जाएगा, आप अगर पार्श्वबद्ध करेंगे तो इसका आंसर निकल के आ जाएगा आपका सी नंबर, यानी कि थ्री ओम। आगे चलते हैं वीडियो में, चित्रानुसार अमीटर द्वारा पढ़ी गई धारा का मान क्या होता है? तो अमीटर द्वारा पढ़ा गया धारा, तो इसमें जो है आपका डी हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर हो जाएगा। अब आगे देखिए, निम्नलिखित पदार्थों में कौन चालक है? तो चालक आपसे पूछा जा रहा है जो विद्युत का इलेक्ट्रिसिटी को अपने अंदर से पास होने दे, तो उसका जो आंसर हो जाएगा आपका नाइन नंबर में, नाइन नंबर का हो जाएगा एल्यूमिनियम, ये एक अच्छा चालक है। अब आगे देखिए, एक तार को खींचकर उसकी लंबाई दोगुना करने पर उसका प्रतिरोध हो जाएगा। आप सभी को पता है कि लंबाई और उसका प्रतिरोध आर और लंबाई में उसका क्या रिलेशन होता है, तो इसका जो आंसर निकल के आ जाएगा वो हो जाएगा दुगना। अगर तार दुगना किए हैं तो उसका प्रतिरोध भी दुगना हो जाएगा। आगे आपका विद्युत मोटर की दिशा आधारित है, तो विद्युत मोटर के चुंबकीय प्रभाव, चुंबक पर विद्युत धारा के प्रभाव, आर्मचेयर के घूर्णन पर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका ग्यारह नंबर का सी हो जाएगा आपका, आर्मेचर के घूर्णन पर। आगे आपका अगला क्वेश्चन है आपका एल्डिहाइड श्रेणी का सामान्य सूत्र। तो एल्डिहाइड श्रेणी का जो है सामान्य सूत्र हो जाएगा C H two N C N H two N plus one O H. आगे आपका मानव में डायलिसिस थैली है, तो डायलिसिस थैली मानव में किस चीज़ को कहा जाता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नेफ्रॉन को डायलिसिस थैली कहा जाता है। आगे आपका निम्नलिखित में से किस विलयन का उपयोग दीवारों की सफेदी करने में कहा किया जाता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा, ये काफ़ी आसान क्वेश्चन आप सबको याद होगा, C A O H whole two. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन है आपका वायुमंडल में सी ओ टू गैस की उपस्थिति। तो वायुमंडल में जो है सी ओ टू गैस की उपस्थिति है आपका थर्टी फोर नंबर का सी, zero point zero three percent. आगे आपका रेजिन किस पौधा का उत्सर्जी पदार्थ है? तो रेजिन हो गया आपका, रेजिन जो है वो है आपका चीड़ पौधा का उत्पाद। आगे आपका मनुष्य का हृदय प्रति मिनट कितनी बार धड़कता है? तो मनुष्य का जो हृदय है वो प्रति मिनट धड़कता है आपका थर्टी सिक्स नंबर का आंसर हो जाएगा सेवेंटी टू बार, यानी कि बहत्तर बार। आगे आपका वसा का वहन शरीर के अंदर किसके माध्यम से होता है? तो वसा के लिए जो है कौन उत्तरदायी है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका थर्टी सेवन नंबर का सी, यानी कि लसिका। आगे आपका कवक में पोषण कौन सी विधि से होती है? तो कवक में पोषण जो है आपका होता है मृतजीवी, कवक मृतजीवी होता है। आगे आपका कोशिका झिल्ली किस प्रकार की झिल्ली है? तो कोशिका झिल्ली जो है अर्धपारगम्य झिल्ली है। आगे आपका एक पादप हार्मोन जो पौधे में वृद्धि का घटक है, तो वृद्धि का घटक कौन सा है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी नंबर ऑक्सीन। चलिए आगे बढ़ते हैं फोर्टी वन में। फोर्टी वन नंबर में है आपका न्यूरॉन के छोटे तंतु को क्या कहते हैं? तो न्यूरॉन के जो है छोटे तंतु को कहते हैं माइलेसिस थीस सीथ। न्यूरॉन के छोटे तंतु को कहा जाता है माइलिन सीथ। आगे आपका निम्न में से कौन बाह्य निषेचन करता है? तो बाह्य निषेचन, बाह्य निषेचन जो है आपका करता है ए नंबर मेढक। आगे आपका एड्स किसके कारण होता है?
एड्स जो होता है आपका, इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी थ्री नंबर का बी, विषाणु के कारण एड्स होता है। आगे आपका स्त्रियों में कौन सा लिंग गुण सूत्र होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्त्रियों में एक्स एक्स होता है और जो है पुरुषों में एक्स वाई होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। चीनी का रासायनिक सूत्र पूछा जा रहा है आपसे, चीनी का जो है रासायनिक सूत्र हो जाएगा 45 नंबर का C, C twelve H twenty two O eleven. आगे आपका वृक्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई, वृक्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को कहते हैं नेफ्रॉन, आप सभी को पता होगा कि इसे कहते हैं नेफ्रॉन। आगे आपका आगे आपका मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा 47 का सी, अनुमस्तिष्क। आगे आपका शुक्राणु का निर्माण होता है, शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है, ये काफ़ी आसान क्वेश्चन था। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, आगे हम लोग फिर नए वीडियो में मिलेंगे। और आप सभी से निवेदन, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो Subscribe कर लें। और जो है मैं आ, आ, सारे विषय का, सारे सब्जेक्ट का जो है पाँच पाँच सैंपल सेट डाल दूंगा class 10th के लिए, जो कि आने वाले एग्जाम में 2023 के एग्जाम में और Olympiad quiz और स्कूल के एनुअल एग्जाम में सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हमारे चैनल को Subscribe कर रहे रखें और हमारे चैनल के साथ बने रहे। धन्यवाद।